बच्चो बहुत स्वागत है आप लोगों का chemistry class में मैं हूँ आपका chemistry teacher सुनी ला दो हाँ बच्चो हम एक नए अध्याई के साथ आपके साथ हैं हमारा अध्याई हैं प्रासाइनिक बंधन बच्चो सबसे पहले मैं आज आपको बंध के बारे में जानकारी देना चाहूँगा कि बंध क्या होते हैं तो देखिए मैं सबसे पहले आपके सामने तीन प्रकार के बंधों की बात करूँगा जिन में सबसे पहला जो बंध होगा बच्चो वो होगा सह संयोजक या सह संयोजी बंद बच्चों दूसरा होता है उप सह संयोजी बंद और तीसरा और महात्पूर्ण होता है बच्चों आइनिक बंद आइनिक बंद तो बच्चों उपको ये तीन प्रकार के बंदों के बारे में जानकारी लेनी है मैं सबसे पहले आपको सह संयोजक या सह संयोजी बंद के बारे में जानकारी दूँगा तो बच्चों ध्यान से समझे कि सह संयोजी बंद क्या होता है सह सहियों जी सह सहियों जी बंद तो दिहान से समझे और अच्छे से क्लियर कीजिए बच्चों मैं आपको बता दू दो या दो से अधिक दो या दो से अधिक एक समान या भिन्द भिन्द परमाणू ओ परमाणू द्वारा बराबर मात्रा में एलेक्ट्रोनों का या होता है बच्चों साजा और साजे का एलेक्ट्रोन जोड़ा दोनों परमाणूं के मद्धे पाया जाए तो बच्चों इस तरह उन दो समान या भिन्द परमाणूं की बीच बनने वाला जो बंद होगा वो क्या कहलाएगा वो सहसेंजी बंद कहलाएगा ठीक डेफिनेशन को उधारन के द्वारा समझना ज्यादा आसान हो जाएगा तो चलिए उधारन पर चलते हैं और देखिए बच्चों पहला उधारन मैं आपको F2 के निर्मार से समझाता हूं F2 का निर्मार बच्चों F परमाणू उक्रमांग 9 इलेफ्टॉनिक विन्या 2 और 7 हो जाएगा प्लस एक दूसरा परमाणू इसका भी F9 2 और 7 इसका भी हो जाएगा ये दोनों मिलेंगे तब इस तरह से F2 काड़ू बनेगा ठीक है आप देख सकते हैं कि फ्लोरीन के अंतिम कोश में साथ और इस फ्लोरीन के अंतिम कोश में भी साथ एलेक्ट्रॉन है तो अगर मैं इस तरह एक कोल आकर्थी के द्वारा फ्लोरीन क निर्माण करूं ठीक हैं तो प्लस इस तरह से में एक दूसरे फ्लोरीन का भी निर्माण करूंगा अब इसके अंतिम कोश में जो साथ अलेक्ट्रॉन है वो आपको दिखाने की कोशिश करूँगा तो पहले फ्लोरीन के अंतिम को उसके साथ एलेक्ट्रोन एक ठीक है बच्चो फिर दो तीन चार पांच छे और इस तरह से ये साथ इसी तरह से मैं दूसरे फ्लोरीन के एलेक्ट्रोनों को तो थोड़ा सा कलर चेंज करके आपके सामने रिप्रेजेंट कर देता हूं ताकि आप समझ पाएंगे ध्यान दीजिएगा बच्चो मैंने लिए एक दो तीन चार पांच छे और एक ये साथ फाइनली क्या होगा अब आप वो समझिए फाइनली होना है कि ये परमारू इसके स चार शक्ता है तो ये एक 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 एलक्ट्रोन का साजया कर लेंगे तो बच्चो जब ये जोड़ेंगे तो ये कुछ इस तरह से एक दूसरे से जोड़ जाएगा इन बोनों के ज़ढाओ से, खालोगे एक ऐसा संख्षिप्त सा एरिया जैनरेट हो गाहिए वाला हिस्सा जो की कहलाएगा उनका अठी वियापन छेत्र, क्या बहुलेंग वाले बच्छो अठी वियापन छेत्र है, यह वही छेत्र है बच्छों, जहां पर वह अपने साज्ये के इस तरह से, ठीके दोनों के पास finally क्या होगा, एक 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 एलेक्ट्रोन जो है वो पहुच जाएंगे, देखिए इस तरह से, पिलर हो गए मेरी बात, finally इस परमाडू के जो 6 एलेक्ट्रोन होंगे, बाकी के 6 वो उसके पास indicate होंगे, इसी तरह से दूसरे बाले परमाडू के, जो 6 एलेक्ट्रोन होंगे, वो उसके पास indicate होंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, finally जब आप देखोगे, इस तरह से, दो फ्लोरीन के अड़ों को जोड़ने के लिए, एक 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 एलेक्ट्रोनों से उनके बीच में क्या बना, बंद बना, तो बच्चों, यहाँ पर, यह जो अतिव्याप जी, यह बच्चों कहलाएगा सहसे उजी, क्योंकि आपको डेफिनेशन में, मैंने बताया था, कि दो समान परमाडू, या दो भिन परमाडू, बराबर मातर में एलेक्ट्रोन का साजा करते हैं, और साजे के लेक्ट्रोन जोड़ने कहां रखते हैं, अपने मद्ध में रख इस तरह से दिखाएंगे, हम दो फ्लोरीन परमाड़ों के बीच में एक सिंगल, एक डेश की लाइन खीचेंगे, और यह हमारे बंद को रिपिजन करेगी, साजे के लेक्ट्रोन युग्म को हम इस तरह से उनके मद्ध में लिखकर दिखाएंगे, यह जो एलेक्ट्रोन का यह जोड़ा तयार होगा, इस ही को हम बोलने वाले हैं, तेके, इसको हम बोलने वाले हैं, बंध या बंध़ी-ध्रण युग्म, जो बंद का निर्माल कर रहा है ना, वो एलक्ट्रॉन का युग्म जो बना हुआ है, पेर की रूप में वो युग्म है, तो यह बंद यह लगता है, बच्चों जब एक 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 एलक्ट्रॉन से बंद बनेगा, साजेगा, तो बंद हामेशा सिग्मा होगा, और प्रबल बंद की स्रीली में आता है, मतब यह एक तरह का मजबूत बंद है, बहुत आसानी से तूटने वाला नहीं है, यह एक प्रबल बंद है, ठीक है, चलिए कुछ और भी एक्जामपल लेता हूँ, क्योंकि अभी यहाँ पर दो समान परमारू के बीच में लिया, तो भिन है, यह इस तरह से उसके अनतिम कोश में लिया एक हरदा है, प्लस हम देख सकते हैं कि एक ऑक्सीजन से दो हड्रोजन जोड़े हैं, तो अब यह इस तरह से एक दूसरे से जुड़ेंगे ऑक्सीजन के अंतिम कोस में छे एलक्ट्रॉन है तो उसको अश्टक पूर्ण करने के दो एलक्ट्रॉनों की आवशकता है जब कि हाइड्रोजन के अंतिम कोस में किवले एक एलक्ट्रॉन नहीं करेगा वो अपना दुष्टक है अपना दुरी एक एलक्ट्रॉन की आवशकता है फाइनली जब यह जोड़ेंगे बेटा इनकी बीच में जब जोड़ाओ होगा तो यह एक ऑक्सीजन पर मारू एक हाइड्रोजन को अपने साथ जोड़ लेगा दूसरे को भी अपने साथ जोड़ लेगा हाइड्रोजन अपने एक आफ तरमٌ को आफ जोड़ाओ उस जोड़ा तो यह पूरी फ्यक्री आपको देखने को कुछ परित्त होगा सब जाइगा इससे एक hydrogen यहां जुड़ा, इससे एक hydrogen इस तरह से जुड़ा, बाकी के जो electron युगम थे वो इस तरह से थे, और इसका जो बंदी electron युगम थे, वो कुछ इस तरह से थे, ठीक है बच्चो, तो finally हुआ क्या, oxygen ने एक electron दिया, तो hydrogen ने एक electron दिया, यानि बरावर मातरा में electron का अधान प्रदान हुआ, electron का अधान प्रदान बरावर मातरा में हुआ, और electron हमेशा दोनों के मद्द में हैं, और यही वज़े है बच्चो, कि दोभिन परमाणों की बीच में पुने जो बंद बना, वो सैसे जी बंद है, ठीक है, तो सैसे जी बंद आपने समझ लिया, ध्य जो हैं वो, एकल बंद होते हैं, ठीक है, सैसे जी बंद, दुई बंद होते हैं, मतलब इनमें दुई बंधन पाया जाता है, एकल बंधन, दुई बंधन, ठीक है, बहुत अच्छे से ध्यान दीजेगा, और इसके अलाभा, त्री बंधन, आपकी बुक में थोड़ी सी सब् कि इस तरह की हैं तो इकल बंद और तरीबंद तो इकल बंद का उधारण अभी आपने फ्लोरिन के इग्जाम्पल देख लिया जब एक एक औरप्टोन का साजा होगा तो केबल एक बंद बनेगा जब दोज अलक्टोन का साजा होगा एक एक ग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं आपको O2 का निर्मान दिखा दूँ ठीक है जल्दी से तो बच्चो ऑक्सीजन का परमाडू क्रमांग आठ दो और छे पिर एक प्लस दूसरी ऑक्सीजन परमाडू का क्रमांग आठ दो और छे अंतिम कोश में 6 एलेक्ट्रोन है तो एक एक अक्सीजन एक दो तीन चार पांच छे प्लस एक अनादर ऑक्सीजन एक दो तीन चार पांच और एक छे फाइनली क्या होगा बच्चो जब यह दोनों जुड़ेंगे तो इनके जुड़ाओ की पक्रिया को जिस प्रकार हो जाएगी इनको अपना अश्तक पूर्ण करने एक जो योगी के वो तैयार हो जाएगा और यहां पर ओटू का एक अडू बनेगा जब दो अलक्तौन का साजा होगा बच्चो तो हम उनके बीच में दो बॉंड बना कर दिखाएंगे जब दो बंद होंगे तो इसमें से एक बंद पाई होगा और दूसरा बंद सिग्मा हो पाइनली मैं त्री बंद भी आपके सामने एक उधारन ले लेता हूं और मैं आपको उसके लिए एंटू का निर्माड दिखा देता हूं तो बच्चो एंटू का निर्माड देखिए ध्यान दीजे एक नाइट्रोजन परमाडविक्रमंग साथ दो और पांच प्लस एक पूंड करने के लिए तीन-तीन एलक्ट्रॉन की आफशकता है तो बच्चो यह इस तरह से जोड़ जाएंगे सबसे पहले और इनके बीच में ठीके तीन-तीन एलक्ट्रॉन का साज़ा हो जाएगा सेस एक-एक एक एलक्रॉन जोड़ा वो अपने पास रखेंगे और इस तर से त्री बंद का एक उधारन है ठीक है तो बच्चों इस तरह से हमने सहसों जी बंद के बारे में एक जानकारी ली इन वीडियो को आप बार बार देखिए बहुत जल्दी आप से अगले वीडियो के साथ मुलाकात होगी और हम अगला जो टॉपिक है वो आपके लिए लेकर जाइके जिके